आज मैं आपको एक कहानी चुनाना चाहता हूँ ऐसी कहानी जिसकों सुनने के बाद आप भगवान से गरीब होने की शिकायत बन कर देंगे और आप उस रास्ते पर आगे बढ़ जाएंगे जो आपको अमीरी की तरफ लेकर जाएगा कहानी कुछ ऐसी है कि एक गरीब आदमी था और वो हमेशा ही भगवान से अपनी गरीबी की शिकायत करता रहता था उसे शिकायत ये थी कि उसके जूपड़े से कुछ दूर रहने वाला आदमी इतना आमीर है और वो गरीब और अमीर आदमी को सब कुछ आसानी से मिल जाता है और गरीब को हमेशा ही महनत करना होती है अब भी कई बारों से भूखा रहना होता है रोज रोज की शिकात सुनकर भगवान ने सोचा चलो आज इसको जवाब दे ही दिता हूँ तो ऐसे महभवान ने क्या करा कि जो अमीर आदमी था उसको गरीब आदमी के बराबर गरीब बना दिया और दोनों को ही मशली पकड़ने वाली एक छड़ी दे दी दोनों को एक पराबर का जोपड़ा दे दिया और दोनों के हालाद बिलकुल एक जैसे कर दिये क्योंकि दोनों ही बराबर के गरीब थे और दोनों की बास मश्ली पकड़ने वाली छड़ थी तो दोनों ही मश्ली पकड़ने लगे पहले दिन दोनों ने ही दस मश्लीया पकड़ी मश्री पकडने के बाद जो आदमी पहले से गरीब था उसने पूरी 10 मश्रीयों को बेच दिया और बदले में उसे 2000 रुपे मिले अलागी ऐसा करने पर उसके परियार को भूका रहना पड़ा लेकिन फिर भी उसने यही किया अगले दिन जो इनसान पहले से गरीब था जिसने अपनी मश्री के सारे पैसे पहले ही खर्च कर दिये थे उसे फिर से 10 मश्रीया मिली इस बार भी वही हुआ शिकायत करने वाले शक्त ने अपनी सारी मश्री को बेच दिया और उस पूरे पैसे को अलग लग देगाओं पर खर्च कर दिया लेकिन जिस इंसान को भगवान ने गरीब बना दिया था उस इंसान को अब 20 मश्रीया मिली इस बार उसने 18 मश्रीयों को बेचे और 2 मश्रीयों को अपने परियार के साथ खासर सो गया इस बार उससे परिवार को थोड़ा खाना ज्यादा मिला लेकिन उनका पेड ठीक से भरा नहीं था, फिर भी किसी ने शिकायद नहीं, अगले दिन फिर वही हुआ, और जेस इंसान को भवान ने गरीब बनाया था, उसने 18 मशलियों को बेचे हुए 3600 रुपए से 2000 रुपए मिले और उसने उन सारे पैसे को फिर से किशिना के जगाबर बहाने बनाकर एकि खर्च कर दी और उससे पास जराभी पैसे उसने नहीं बचाए, लेकिन दूसरे शक्स को शाम होते होते, 46 मशलियां मिल चुकी थी, उसके बाद उस परिवार ने पेड भरके खाना खाया, और उसने बागी की 36 मशलियां बेज दी और उसे 7200 रुपए कमाए, आगले दिन उसने 3000 रुपए में तीन छड़े और खरी दी, और अब उसके पास फिल 7 छड़े हो चुकी थी, उसके पास कोल मिलाकर अभी भी 4600 रुपए बचे थे तो उसने 7 लोगों को बलाया, हर एक को 500 र पाले लोगों की एक टीम थी जो उसके लिए काम करती थी, और शाम को इस इस इंसान ने 6-6 मशलियों को बेज कर 13200 रुपए कमाए, उसके पास पहले के बचे हुए 1100 रुपए तो थे ही, मतलब अब उसके पास अच्छी खाशी पूजी भी थी और उसने परिवार को मशलि दिखाना मजबूरी नहीं शौक था, साथ ही वो उसके काम करने की जरूरत नहीं थी, क्योंकि इसने अपने काम की देखभाल के लिए कई मैनेजर से अकांटेंट और दूसरे लोगों को रखेया था, और वो अपने पैसे दुछी जगा इनवर्ट भी कर सकता था, लेकिन ज जैसे संसाधन देते हैं, सभी को सफल और धनवान होने का अधिकार देते हैं, पर आपको ये भी समझना होगा कि दुनिया में कुछ भी फ्री नहीं मिलता, इस कहानी में भी आपने देखा कि इस इंसान ने गरीबी से वापीश अमीर होने के लिए पहरे कुछ समय तक आधा पेट खाना खाया, उसके बाद भर पेट खाना खाया फिर भी बचट के साथ पैसे खर्च करे और अपने पैसे को सही तरह से इंवस्ट भी करता रहा, जबकि गरीब इंसान सिर्फ मज़े में लगा रहा और शिकायत करता रहा, और हमीशा गरीब बना रहा, अगर आपको ल पैसे को सही तरह से खर्च करिए, अपने पैसे को सही तरह से इंवेस्ट करिए, और जब आप ऐसा करेंगे तो आपको अमीर होने से कोई नहीं रोक पाएगा, कोई भी नहीं, अब यहां मैं आपसे एक सवाल करने वाला हूँ और कमेंट मेंस का जवाब जरूर दीजिएगा, क्या आपको लगता है कि भधवान या किसमत सच में आपकी घरीवी के जिम्मेदार हैं, और अगर अभी तक आप यहीं समझते थे तो आपने अपनी सोच बदली या नहीं, अपना जवाब मुझे कमेंट में जरूर बताईएगा, अगर आपने अपनी सोच बदली है और आपने वाट्सप की सारे दोष्तों के ग्रूप में जहां आप शेयर कर सकते हैं, वहा sneaking करिये जितनी ताक स्च चु शेयर कर सकते हैं, वहां शेयर करिए, जितनी ताकस चु शेयर कर सकते है और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, हमकर बटन दबा दीज़ झाल झाल झाल